हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम अपने घर के बारे में पढ़ेंगे जिसे हम होम बोलते हैं। तो बच्चों हमें सबको घर की ज़रूरत क्यों होती है और घर कितनी तरह के होते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में हम इस लेसन में पढ़ेंगे। We need a home, हम सबको एक घर की ज़रूरत होती है। तो long long ago people lived in caves. बहुत समय पहले क्या था, लोग जो थे गुफाओं में रहते थे। They also lived on tree tops, वो पेड़ के ऊपर भी रहते थे। They were not comfortable and safe, वो लोग आराम से महसूस नहीं करते थे और सुरक्षित भी नहीं रहते थे। जंगली जानवरों से, बारिश मौसम से, किसी भी मौसम में वो सुरक्षित भी नहीं थे और आराम भी नहीं था उनको। तो इसलिए अब हम क्या करते हैं, अब हम अपने अपने घरों में रहते हैं अपने फैमिली के साथ। तो हम एकदम अपने घर में सेफ फील करते हैं, अपने घर के अंदर हम एकदम सुरक्षित महसूस करते हैं। हमारा घर हमें बारिश से, तूफान से, खतरनाक जानवरों से और चोर उचक्कों से हमारे हमें बचाता है। तो बच्चों इसी के लिए एक पोयम है यहाँ पर छोटी सी। A house may be big or small but it has a room for all. Outside the house I like to play football, inside my house I play with a doll. तो इन लाइंस में क्या कहा गया है कि एक हमारा जो घर है वो हमें हमेशा सबसे ज़्यादा प्यारा होता है। क्योंकि क्यों होता है प्यारा? क्योंकि जो घर होता है, किसी का घर बड़ा हो या छोटा हो, लेकिन इसमें बहुत सारे कमरे हों या एक कमरा हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमारे घर के बाहर मुझे फ़ुटबॉल खेलना बहुत पसंद है, घर के अंदर मुझे डॉल से खेलना बहुत पसंद है। मेरा हाउस एक बहुत बड़ा हॉल है, मेरे हाउस में हम सब मैम लोग वहाँ पर बैठते हैं और कोई बड़ा हो या छोटा हो। तो इस तरह से अपने घर के बारे में बताया गया है कि अलग-अलग तरह के घर होते हैं। कोई घर बड़ा होता है, छोटा होता है, किसी में कम ज़्यादा कमरे होते हैं, किसी में कम कमरे होते हैं किसी घर में, लेकिन हम सबको अपना घर बहुत प्यारा होता है क्योंकि हम घर में अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ आराम से बैठते हैं, खेलते हैं, बातें करते हैं, एक साथ समय बताते हैं, वो हमारे लिए बहुत ही मेमोरेबल टाइम होता है। अब बच्चों हम घर के अलग-अलग हिस्सों के बारे में पढ़ते हैं। घर में अलग-अलग रूम होते हैं अलग-अलग काम के लिए, अलग-अलग चीज़ों के लिए, जैसे कि किचन हमारी होती है जिसमें हम खाना पकाते हैं, हमारी माँ खाना पकाती है। पूजा का कमरा होता है जिसमें प्रेयर प्रार्थना की जाती है। हम बैठते हैं, अपना मनोरंजन करते हैं, अपने मेहमानों को बिठाते हैं, फ्रेंड्स को किसमें बिठाते हैं, ड्राइंग रूम में। इसके बाद हमारा डाइनिंग रूम होता है जहाँ पर हम एक साथ बैठकर खाना खाते हैं और हम अपने स्टडी रूम में, पढ़ाई के कमरे में बैठकर पढ़ाई करते हैं। इसके बाद हमारा वॉशरूम, बाथरूम होता है और हमारा बेडरूम होता है जहाँ पर हम सोते हैं और आराम करते हैं। इस तरह से हमारे घर में अलग-अलग चीज़ों के लिए अलग-अलग कमरे होते हैं। अब हम बच्चों एक अच्छा घर किसे बोलते हैं? एक अच्छा घर बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है। इसमें लोगों के अंदर आने के लिए दरवाजे होते हैं, अंदर और बाहर जाने के लिए बहुत सारी खिड़कियाँ होती हैं जिससे कि सूरज की रोशनी और ताज़ी हवा घर के अंदर आ सके और इसमें साफ़ सुथरा फर्श होता है। तो इसी घर को अच्छा घर होता है, इस तरह का घर। अब हम घर कितनी तरह के होते हैं उसके बारे में पढ़ते हैं। बच्चों, कच्चा हाउस और पक्का हाउस दो तरह के मेनली घर होते हैं। कच्चा घर कौन से होते हैं? जो कि मड से, बांस से, तिनकों से, सूखी हुई घास से, जैसे यहाँ पर पिक्चर में दिखाया गया है, इस तरह से बने होते हैं। ज़्यादातर गांव में इस तरह के घर पाए जाते हैं और ये टेम्परेरी हाउस होते हैं, ज़्यादा मजबूत नहीं होते हैं। पक्का हाउस जो होते हैं वो ईंट, सीमेंट, लोहे और लकड़ी से मिलके बने होते हैं और ये ज़्यादातर घर पक्के घर जो होते हैं वो शहरों में होते हैं। तो इस तरह से बच्चों घर बड़ा और छोटा कुछ भी हो सकता है और लेकिन वो हमेशा हवादार होना चाहिए और उसमें अच्छी तरह से रोशनी आनी चाहिए घर के अंदर। हमें अपनी खिड़कियों को खुला रखना चाहिए जिससे ताज़ी हवा और सूरज की रोशनी हमारे घर के अंदर आ सके। इससे बहुत सारे जर्म्स हमारे घर में जो पनप जाते हैं वो मर जाएंगे और हमारा घर हमेशा साफ़ और सुथरा रहना चाहिए। तो बच्चों, हम सबको अपने घर में ही सबसे ज़्यादा आराम मिलता है। हम चाहे कहीं भी चले जाएं, कितने भी लग्जरी में चले जाएं, लेकिन सबसे ज़्यादा आराम हमें कहाँ मिलता है? अपने घर में ही आके मिलता है। तो बच्चों, अब हम इससे जुड़े हुए कुछ क्वेश्चंस के आंसर देते हैं। सबसे पहले, we bath in the bedroom? No. हम कहाँ बेडरूम में नहाते हैं क्या? नहीं, हम सब कहाँ नहाते हैं? बाथरूम में। We should keep our house neat and clean? Yes, हमें अपना घर साफ सुथरा रखना चाहिए। House protect us from animals only? No, सिर्फ जानवरों से नहीं बचाता है, ख़राब वेदर से भी बचाता है। All houses have windows and door? Yes. तो इस तरह से हम इन क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हैं। इसके बाद बच्चों फिल इन द ब्लैंक्स हैं। Food is cooked in kitchen. खाना कहाँ पकाया जाता है? किचन में। We all need a house to live in. हम सबको रहने के लिए घर की ज़रूरत होती है। We should keep our house clean. हमें सबको अपना घर साफ रखना चाहिए। Kachcha houses are made of mud and straw. तो इस तरह से बच्चों हम इन दिए हुए क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा कि हमारा हाउस कितना ज़रूरी होता है और अच्छा होना चाहिए। Thank you.